हेलो व्यूवर्स जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक अरेबिक डेजर्ट की रेसिपी जिसे असीदा या फिर असीद के नाम से जाना जाता है इस मिठाई को खजूर से बनाया जाता है जो बहुत हेल्दी और टेस्टी है तो चलिए सुरू करते हैं डेली और विकेंड स्पेसे लेसिपीस के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें तो इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्टेन में 2 टेबल स्पून देसी घी एट करेंगे देखिए आप यहाँ पर 1 टेबल स्पून तेल और 1 टेबल स्पून बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं घी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे तो आप देख सकते हैं कि घी मेल्ट हो चुका है इस स्टेज पर हम इसमें दो टेबल स्पून मेडा एट कर देंगे गेस की फ्लेम को लो रखेंगे और लो फ्लेम पर लगाता चलाते हुए मेडे को घी में तब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा सुनेरा ना हो जाए इस रेसिपी के एक खास बात ये है कि ये मीठी ज़रूर है लेकिन इसमें हमने चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया क्योंकि हम इसे खजूर से बना रहे हैं तो जो लोग डायेट करते हैं उनके लिए भी ये डिस बहुत ही फाइदे मन है इस विंटर के सीजन में इस हेल्दी और टेश्टी अरेविक डेजर्ट को आप अपने घर पर ट्राई कीजिएगा और हमारे साथ कॉमेंट बॉक्स में अपने एक्स्पीरेंस जरूर से सेर कीजिएगा तो आप देख सकते हैं कि हमने मेदे को तब तक भूना है जब तक इसका कलर थोड़ा सुनहेरा ना हो जाए तो तकरीबन दो मिनिट तक लो फ्लेम पर मेदे को भूनने के बाद हम इसमें आधा कप मिल्क पाउडर एट कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर पेन ज्यादा गरम है तो आप मिल्क पाउडर एट करते वग देस की फ्लेम को ओफ कर दें तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है तो आपने देखा कि मिल्क पाउडर एट करते के साथ ही इसका कलर चेंज होने लगा है तो तुरंथ हम इसमें एक कब पानी एट कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लंचना रह जाए अगर आपके पास मिल्क पाउडर अवेलेबन ना हो तो आप घर की मलाई का या फिफ रेस क्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं तो पानी एट करने के साथ ही मेदे ने सारा पानी एब्जोब कर लिया आप देख सकते हैं कि यह अच्छे से मिक्स हो चुका है और इसमें बिल्कुल भी लंच नहीं है तो इस टेज पर हम इसमें खजूर का पेस्ट एट कर देंगे तो हमने 250 ग्राम खजूर के बीज निकाल कर इसे मिक्सी जान में ग्राइंड करकर इसका पेस्ट बना लिया है तो खजूर को मिक्सी जान में पीशते वक्त हमने इसमें आधा कब दूद एट किया था तो दूद एट करने से इसका फाइन पेस्ट बनकर तयार हो गया तो आप भी जब खजूर को पीसेंगे तो इसमें आधा कब दूट जरूर से एट कर दीजिएगा और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो अब हम इसे लगाता चलाते रहेंगे और गेस्ट की फ्लेम को लो रखेंगे लो फ्लेम पर लगाता चलाते हुए दस से बारा मिनिट तक इसकी अच्छे से भुनाई कर लेंगे तो अब देख सकते हैं कि मिल्क पाउडर और मेदे के साथ हमने खजूर के पेस्ट को अच्छे से मिक्स कर लिया और अब हम इसमें आधा कब पानी एट कर देंगे देखिए इससे पेले भी हमने आपके साथ अरेबिक डेजर्ट की रेसिपी सेर की हुई है जिसे की लाइली लुबनान, दुबई की स्पेशल खजूर बर्फी और तलबीना की खीर वो रेसिपी से अगर आपने नहीं देखी है तो इसकी लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो लगाता चलाते हुए हमने इसे लो फ्लेम पर 10 से 12 मिनिट के लिए भूल लिया है आप देख सकते हैं कि पहले की कंपेरिजन में ये थोड़ा पतला हो गया है तो असीदा की एक खास बात ये है कि इसे हम हलवे की तरह गाढ़ा नहीं रखेंगे इसकी कंसिस्टन्सी को हम थोड़ा पतला ही रखते हैं और इस टेश पर हम इसमें एक टेबस्पुन घी और एट कर देंगे अगर आप इसे घी में बना रहे हैं तो घी को आप एक साथ में मत एट कीजिएगा इस तरह बेचिस में एट कीजिएगा अगर आप तेल या फिर मक्षन का इस्तेमाल करके बना रहे हैं तो एक साथ में ही उसे एट कर दे तो आप देख सकते हैं कि घी इसमें अच्छे से मेल्ट हो चुका है देखिए इस टेज पर आप इसमें थोड़ा सा नार्यल का बुराधा भी एट कर सकते हैं या फिर सुखे नार्यल को कद्दू कस करके थोड़ा सा एट कर दे लेकिन हमने इसे स्किप किया है तो साथ ही में हम इसमें फ्लेवर के लिए हाफ टी स्पून इलाची पाउडर एट कर देंगे साथ ही में एट करेंगे एक डबल स्पून ड्राइफ रूट्स तो ड्राइफ रूट्स आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई से भी एट कर सकते हैं हमने बादाम और पिष्टे लिए हैं इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए आप इस स्टेज पर इसमें थोड़ा सा केसर भी एट कर सकते हैं अब गेस्की फ्लिम को उफ करके इसे सव कर लेंगे तो आपने यहां पर एक बात नोटिस की होगी कि नॉर्मल ही हम जो हलवा बनाते हैं उसकी कंपेरिजन में इसकी रेसिपी बहुत ही आसान है और आसान सी रेसिपी के साथ यह खाने में भी बहुत ही टेश्टी है तो खाने के लिए तैयार है अरेबिक डेजर्ट, असीदा या फिर असीद वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेर और कॉमेंट करें अगर आप हमारी इससीपी को अपने घर पर ट्राइ कर रहे हैं तो हमारे साथ कॉमेंट बोक्स में अपने एक्सपीरेंस सेट करना बिल्कुल भी न भूलें तो इसे सव करने के बाद हम इसमें गानिशिंग के लिए थोड़े से ड्राइफूर्ट सेट कर देंगे और थोड़ी सी खजू रेट कर देंगे गानिशिंग के लिए आप यहाँ पर सहत का इस्तेमाल भी कर सकते हैं तो फ्रेंट्स अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं फिर मिलेंगे जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर एक नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुडबाई